RBI ने बताया एक आदमी के पास होने चाहिए इतने बैंक अकाउंट। दोस्तों, देश में कोई भी आदमी बैंक अकाउंट खुलवा सकता है, इसको लेकर कोई फिक्स गिनती नहीं है, पर फिर भी हाल ही में RBI ने बताया है कि एक आदमी के पास कितने बैंक अकाउंट होने चाहिए। बचत करना हो या कोई लेन देन, इसके लिए कहीं ना कहीं बैंक खाते की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है। आज के समय में ज़्यादातर सभी के पास बैंक अकाउंट है, जिसमें वो अपने पैसों की सेविंग या ट्रांजैक्शन करना पसंद करते हैं, जबकि कुछ लोग बैंक खाते के माध्यम से सरकारी योजनाओं का लाभ भी उठाते हैं। ऐसे में कहीं ना कहीं एक या दो बैंक खाते हो जाते हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके पास दो से ज़्यादा बैंक खाते भी होते हैं। तो ऐसे में क्या आपके मन में भी कभी कोई ऐसा सवाल आया है कि एक व्यक्ति के पास कितने बैंक अकाउंट हो सकते हैं, या फिर RBI के नियम में बैंक खाते खुलवाने को लेकर क्या कहा जाता है? तो RBI के पास क्या नियम है, आज की वीडियो में वही बताऊंगा। अगर आप अपने डेली या महीने की बचत करना चाहते हैं तो इसके लिए आप सेविंग अकाउंट खुलवा सकते हैं। देश में प्राइमरी अकाउंट के तौर पर सेविंग अकाउंट का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। सेविंग खाते पर ब्याज भी दिया जाता है। अलग अलग बैंकों की ओर से ब्याज दर भी अलग अलग महीने के हिसाब से दिया जाता है। इसके अलावा बिजनेस के लिए लोग करेंट अकाउंट का इस्तेमाल करते हैं, जबकि सैलरी के लिए कुछ लोग सैलरी अकाउंट का इस्तेमाल करते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के नियमों की माने तो भारत में एक व्यक्ति कितने भी अकाउंट खुलवा सकते हैं, इसके लिए कोई सीमा तय नहीं की गई है। हालांकि ये ज़रूरी है कि आपको उन सभी बैंक खाते पर ध्यान देना चाहिए जिन्हें आपने खुलवा रखा है, वरना बैंक की ओर से चार्ज लगाया जा सकता है।